हेलो गाइज, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Haryana college PG courses admission 2021, ठीक है। यानी कि यार आज की वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने अभी अभी अपनी अंडर ग्रेजुएट है वो क्लियर की है और अब वो यहाँ पर किसी ना किसी पीजी कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं।
वो
गाइज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हरियाणा में कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं और कुछ कॉलेज हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जो पीजी के एडमिशन्स हैं वो ऑलरेडी स्टार्ट हैं, जैसे एमडीयू के भी स्टार्ट हैं, आईजीयू के भी स्टार्ट हैं, KUK के भी स्टार्ट हैं। लेकिन मैं यहाँ पर बात करूँ कॉलेजेस की, यहाँ पर जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं या फिर कहीं की सेल्फ फाइनेंस कॉलेज हैं यानी कि प्राइवेट कॉलेज हैं, उनके जो एडमिशन्स हैं उनका अलग सिस्टम है, ठीक है। यानी कि यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स होते हैं वो अलग होते हैं और जो कॉलेज के एडमिशन होते हैं वो अलग होते हैं, ये बात आपको भी पता होगी, ठीक है। तो अब हम बात करने वाले हैं वीडियो में कि यहाँ पर जो कॉलेजेस हैं उनके पीजी के एडमिशन है वो कब तक होंगे, कब तक उनका शेड्यूल आएगा और यहाँ पर एंट्रेंस होगा या नहीं होगा। तो गाइज़ यहाँ पर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए।
सो गाइस सब
सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर जो पोर्टल है department of higher education Haryana का, उसके ऊपर पीजी के कोर्स को लेकर कोई अपडेट है या नहीं है। तो चलिए गाइज चलते हैं डायरेक्ट। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो online admission portal department of higher education Haryana, ठीक है। यहाँ पर देखिए registration date extended up to six September 2021। ये यहाँ पर यूजी के कोर्स की बात हो रही है, लेकिन गाइज यहाँ पर कहीं भी पीजी के कोर्स का जिक्र नहीं है, ठीक है। आप देख सकते हो पूरी की पूरे पोर्टल के ऊपर, पूरी की पूरी वेबसाइट के ऊपर पीजी के रिगार्डिंग अभी तक कोई अपडेट, कोई शेड्यूल नहीं आया है। यहाँ पर ये यूजी का ही शेड्यूल है, ठीक है। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ जो इन्फॉर्मेशन मैंने कलेक्ट की है और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि भाई यहाँ पर कब तक एडमिशन है वो स्टार्ट हो सकते हैं। सो गाइज यहाँ पर यूजी की ही एक न्यूज़ आई थी जिसमें पीजी का जिक्र किया गया था, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, नए सिरे से जारी होगा शेड्यूल। कॉलेजों में 4 सितंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होनी थी और इसके साथ 8 सितंबर को पहली मेरिट लिस्ट जारी होनी थी, लेकिन अब उच्चतर शिक्षा विभाग दोबारा से समय बढ़ाएगा। विद्यार्थी समय रहते डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को पूरी कर लेंगे। ये जो बात थी अब तक हमने पढ़ी, ये यूजी के कोर्स की थी, लेकिन अब यहाँ पर देखिए विभाग की ओर से जल्दी ही पीजी कोर्सों का शेड्यूल भी जारी हो सकता है। यानी कि यार यहाँ पर जो department of higher education Haryana है वो जल्दी ही पीजी जो कोर्स हैं उनके एडमिशन शेड्यूल को जारी कर सकता है, ठीक है। अब वो कब तक करेगा वो भी आपको बता देते हैं। सो गाइज यहाँ पर जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो यही कह रही हैं कि भाई कहीं ना कहीं यहाँ पर सितंबर मिड के बाद बाद यहाँ पर आपका जो शेड्यूल है पीजी कॉलेज का पीजी कोर्सेज के लिए वो जारी हो सकता है, ठीक है। और जैसे ही वो जारी होगा गाइज आपको वीडियो मिल जाएगी इसी चैनल के ऊपर। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको यहाँ पर कोई भी वीडियो, कोई भी नोटिफिकेशन है वो मिस ना हो, ठीक है। यानी कि यार एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, सितंबर मिड का मतलब 15 सितंबर के बाद बाद यहाँ पर कभी भी आपका जो शेड्यूल है वो जारी हो सकता है, ठीक है। तो वो जैसे ही जारी होगा आपको वीडियो हम प्रोवाइड करवा देंगे।
बात करें यूनिवर्सिटीज़ की, अगर किसी को यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है पीजी के लिए तो वो ऑलरेडी स्टार्ट है। एमडीयू के यहाँ पर लगभग 12 सितंबर लास्ट डेट है, KUK की 16 सितंबर है और आईजीयू की यहाँ पर पक्का तो नहीं है, बट यहाँ पर जो मुझे याद है 10 सितंबर है लगभग, ठीक है। सो गाइज आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और जो कॉलेज हैं उनकी मैंने आपको बता ही दी है कि भाई उनके अभी स्टार्ट होंगे, ठीक है। यानी कि पहले यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन होते हैं पीजी के, उसके बाद जो स्टूडेंट्स बच जाते हैं जिनका एडमिशन वहाँ नहीं हो पाता वो फिर कॉलेजेस में ट्राई करते हैं, तो कॉलेज के यहाँ पर यूनिवर्सिटी के बाद होते हैं, ठीक है।
इसके बाद गाइस।
यहाँ पर एक और बहुत बड़ा डाउट आता है कि यहाँ पर जो पीजी के कोर्सेज हैं उनके जो एडमिशन्स होंगे वो मेरिट बेस होंगे या फिर एंट्रेंस टेस्ट बेस होंगे। तो गाइज मैं आपको बता दूं, यहाँ पर इसको भी आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। यहाँ पर जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जैसे कि एमडीयू हो गया, आईजीयू हो गई और भी यूनिवर्सिटीज़ हो गई, उनके यहाँ पर जो पीजी के कोर्सेज हैं उनके एडमिशन एंट्रेंस एग्ज़ाम बेस्ड होते हैं। वहीं मैं बात करूँ कॉलेजेस की, तो गाइस जितने भी कॉलेज हैं उन सभी के यहाँ पर जो पीजी के कोर्स हो चाहे यूजी के कोर्स हो, सारे के सारे मेरिट बेस्ड होते हैं, ठीक है। सो गाइज आई होप आज की वीडियो में यहाँ पर आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। सबसे पहले हमने बात की है आपके शेड्यूल के ऊपर, तो जैसे ही यहाँ पर आपका शेड्यूल आएगा लगभग 15 सितंबर के बाद बाद हम आपको यहाँ पर वीडियो बनाकर बता देंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब रखिए और यहाँ पर हमने प्रोसीजर की बात कर ली है। So wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।